स्वागत है दोस्त हमारे youtube channel electricalhindime। दोस्त आज के वीडियो में हम जानेंगे कोई भी जो मोटर होता है उसे Winding करने के बाद उस Winding पे वार्निश क्यों चढ़ाया जाता है, इसका रीज़न क्या है और वार्निश चढ़ाने से क्या-क्या फ़ायदा है, इस वीडियो में हम जानेंगे। और साथ में दोस्त हम ये भी जानेंगे कि वार्निश कैसे किया जाता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्त हम ये जान लेते हैं कि Winding करने के बाद वार्निश क्यों किया जाता है, इसका रीज़न क्या है और ये करना क्यों ज़रूरी होता है। तो सबसे पहला जो पर्पस है दोस्त ये है कि यह इलेक्ट्रिकल इंसुलेटेड हो जाता है, यानी कॉइल और Winding को एक प्रोटेक्शन मिल जाता है। और दूसरा जो पर्पस है दोस्त ये है कि यह मैकेनिकली सिक्योर हो जाता है, यानी कॉइल अगर थोड़ा सा इधर उधर मूव भी करता है तो उससे उसका कोई नुकसान नहीं होता है। यानी दूसरे शब्दों में कहें दोस्त कि एक कॉइल के ऊपर दूसरा जब कॉइल रखा जाता है तो इसके बीच में एयर गैप आ जाता है, तो इस एयर गैप को फिल करने के लिए यानी भरने के लिए हम वार्निश करते हैं, जिसके कारण से हमारा जो Winding है उसका लाइफ ज़्यादा दिन तक चल सके। इसलिए करते हैं कि जो Winding का लाइफ है दोस्त वह बढ़ सके, यानी ज़्यादा दिन तक चल सके। अब दोस्त हम जान लेते हैं कि Winding करने का प्रक्रिया क्या है और इसे कैसे किया जाता है। जो भी कोई नया, नया मोटर बनाया जाता है तब भी Winding करने के बाद उसे वार्निश किया जाता है, या आफ्टर यूज करने के बाद भी अगर उसमें कोई प्रॉब्लम हो जाती है, Winding जल जाता है, तो उस कंडीशन में भी फिर से Winding करके उस पर वार्निश किया जाता है। और वार्निश करने का जो तरीका आप देख सकते हैं दोस्त, अलग-अलग इमेज में अलग-अलग तरीका से आपको दिखाई दे रहा होगा। पहला जो आपको इमेज में दिखाई दे रहा है दोस्त, यहाँ पे एक बड़ी मोटर है। इस मोटर को जो है इस नोब के माध्यम से एक टैंक में डुबाया जा रहा है। ये आपको सात से आठ सेकेंड के लिए अंदर डुबाया जाता है और फिर इसको निकाल लिया जाता है। इस समय फ़ायदा ये होता है दोस्त कि जो वार्निश है दोस्त वह कॉइल के हर एक पार्ट्स तक पहुंचता है, जिसके कारण से जहां भी एयर गैप रहता है वह फील हो जाता है। दूसरे इमेज में आप देख सकते हैं दोस्त, यहाँ पे के माध्यम से इस पे वार्निश को डाला जा रहा है। इससे थोड़ा सा हमें ये नुकसान हो सकता है कि बहुत ऐसा पार्ट्स होगा जहाँ पर, अ, वार्निश नहीं पहुँच पाता होगा ठीक से। और दूसरे इमेज में आप देख सकते हैं दोस्त जो है इस कॉइल को और इस टैंक में डुबाया गया है। फिर नेक्स्ट वाले इमेज में देख सकते हैं दोस्त, इस आर्मेचर के बगल में यहाँ पर स्टेटर में जो Winding किया गया, इस Winding में आपको जो है वार्निश डाला जा रहा है। तो वार्निश डालने से फ़ायदा हमें ये होता है दोस्त कि यह एक प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है, यानी एयर गैप फील करता है। तो दोस्त इस माध्यम से आप जो है वार्निश कर सकते हैं, यानी आपके यहाँ जो सीलिंग फैन है या स्टैंड फैन है या कोई भी फैन है दोस्त, उसका अगर मोटर आपने Winding किया है तो Winding करने के बाद वार्निश किया जाता है, जिसके कारण से उसका Winding का लाइफ बढ़ सके। वार्निश करने के बाद आपको यह बात ध्यान में रखनी होती है कि वार्निश करने के बाद इससे जो है आप तुरंत इस्तेमाल में नहीं कर सकते हैं, यानी कम से कम आपको आठ से दस घंटा या बारह घंटा सूखने के लिए डाला जाता है और सूखने के बाद फिर से आप अगर इसका इस्तेमाल करेंगे तो इसका लाइफ लॉन्ग चलेगा। अगर आप वार्निश करने के बाद बहुत जल्दी अगर यूज में लाते हैं तो इससे नुकसान ये होगा कि Winding ज़्यादा दिन नहीं चलेगा और जिसके कारण से आपका जो मोटर है दोस्त वह फिर से जल जाएगा। तो इसलिए दोस्त इस चीज़ को आपको ध्यान में रखनी पड़ती है।
अब दोस्त हम जानते हैं कि वार्निश करने से हमें क्या-क्या फ़ायदा होता है। पहला जो फ़ायदा है दोस्त वह एयर गैप को फिल करना, यानी एक कॉइल के ऊपर जब दूसरा कॉइल डाला जाता है तो इसके बीच में एयर गैप आ जाता है। तो जब वाइब्रेशन होता है तो वाइब्रेशन के कंडीशन में क्या होता है दोस्त कि एक कॉइल जो है दूसरे कॉइल पे रगड़ मारेगा तो इसके कारण से इसका इंसुलेशन फेल हो जाएगा और ये जो Winding है दोस्त वह अनइंसुलेटेड हो जाएगा और आपस में शॉर्ट हो जाएगा। तो इस कंडीशन में दोस्त आपका Winding ख़राब हो जाएगा। और दूसरा दोस्त जो फ़ायदा हमें ये होता है कि ये मॉइस्चर प्रूफ बनाता है। जो हवा चलती है दोस्त, कई बार हवा में नमी होती है और ये जो है मोटर तक पहुंचता है, मोटर के कॉइल तक जब नमी पहुंचती है तो उस कंडीशन में दोस्त क्या होता है कि वहाँ पर पानी की थोड़ी थोड़ी सी बूंदें बन सकती है। रनिंग कंडीशन में आएगा, गर्म होगा तो मॉइस्चर एब्जॉर्ब करके जो कॉइल होता है दोस्त वो आपस में शॉर्ट हो जाएगा और आपका Winding जल सकता है। तो इसलिए दोस्त जो है ये वार्निश उसे मॉइस्चर प्रूफ बनाता है। अगर हवा वाला नमी भी उस कॉइल पर आके टकराता है तो उस Winding में नमी नहीं पहुंचेगा, यानी पानी की मात्रा नहीं पहुंचेगा, जिसके कारण से Winding का लाइफ लॉन्ग चलेगा। और तीसरा जो फ़ायदा है दोस्त यह है कि यह इंसुलेशन स्ट्रॉन्ग बनाता है, यानी जो कॉइल होता है उस पर डबल लेयर प्रोटेक्शन इंसुलेशन की मिलती है। एक जो कॉइल होता है कॉपर का तो उस पर ऑलरेडी जो है इंसुलेशन कोटेड रहता है। उसके बाद दोस्तों जब हम वार्निश करते हैं तो ये कोटेड इंसुलेशन के ऊपर आपका एक और लेयर मिल जाता है, जिसके कारण से उसे डबल प्रोटेक्शन मिलता है किसी भी Winding को, जिसके कारण से वह काफ़ी दिन तक चल सकता है। तो दोस्त ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके इस बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए, जिससे हमेशा आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो आज के लिए इतना ही। Thank you for watching.